ठीक है, यह एक रोमांचक कहानी है। चार दोस्त अपनी बचपन से ही बेहद घनिष्ठ थे। एक दिन वे एक पुरानी हिंदी हवेली की ओर जा रहे थे। हवेली का रास्ता उनके लिए रहस्यमय और भयानक था। वे हवेली में घुसे और वहां अनजाने में पड़ गए। हवेली की दीवारों से अजीबोगरीब आवाजें आने लगीं, पर वे नहीं डरे। जब रात हुई तो वे सोने के लिए अपनी जगह ढूंढने लगे। पर हवेली के बारे में गांव के लोग अक्सर अजीब बातें कहते थे। किसी ने कहा कि वहां भूत प्रेतों का बसेरा है, तो किसी ने कहा कि वहां रात को अजीब अजीब आवाजें आती हैं। पर एक दिन गांव का एक लड़का अमित इस बात की सच्चाई जानने के लिए उस हवेली में चला गया। रात का समय था। हवेली के चारों ओर घना जंगल था, जिसमें से डरावनी आवाजें आ रही थीं। अमित ने भयानक भूतिया कहानी, पुरानी हवेली का रहस्य। बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से कस्बे के पास एक पुरानी हवेली थी। इस हवेली के बारे में कई भयानक कहानियां मशहूर थीं। कहा जाता था कि वहां एक भूतनी का वास है, जो हर पूर्णिमा की रात को प्रकट होती है। लोगों का मानना था कि हवेली में जाने वाला कोई भी व्यक्ति वापस नहीं लौटता। एक दिन कस्बे